Hello friends, good morning, welcome to one day exam target. आप सभी का आपके अपने चैनल one day exam target पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आप सभी की मॉर्निंग छः बजे वाली करंट अफेयर की क्लास स्टार्ट हो चुकी है, तो आप लोग जल्दी जल्दी से आइए करंट अफेयर की क्लास को ज्वाइन कीजिए। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का कलेक्शन आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा, तो शुरू से लास्ट तक वीडियो के साथ बने रहिएगा। चलिए देख लेते हैं आज के अपने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। क्वेश्चन है, हाल ही में क्वेश्चन है, हाल ही में पॉल हैरिस फेलो सम्मान से किसे सम्मानित किया गया? ऑप्शन यहाँ पर हमारा सही हो जाता है बी, के पलानी स्वामी को। के पलानी स्वामी ये हैं तमिलनाडु के मुख्यमंत्री, तो इन्हें पॉल हैरिस फेलो सम्मान से सम्मानित किया गया। ये सम्मान किसके द्वारा दिया गया? तो शिकागो की Rotary Foundation of Rotary International के द्वारा पॉल हैरिस फेलो सम्मान दिया जाता है। और आपको यहाँ पर बता दें, पॉल हैरिस फेलो सम्मान किसे प्रदान किया जाता है, कौन इस सम्मान के लिए एलिजिबल होता है? तो ये पॉल हैरिस फेलो सम्मान उस व्यक्ति को प्रदान किया जाता है जो अपने समुदाय को पेयजल, स्वच्छता, बीमारियों की रोकथाम, पर्यावरण, विश्व शांति आदि जैसी कुशल सेवाएं मुहैया कराता है, अथवा उन व्यक्तियों को भी दिया जाता है जो उत्कृष्ट योगदान या रोटरी फाउंडेशन को एक हज़ार अमरीकी डॉलर का योगदान देते हैं। तो इन दो व्यक्तियों को, ऐसे दो लोगों को ये सम्मान दिया जाता है। तो बात आ जाती है यहाँ पर तमिलनाडु की कि तमिलनाडु के राज्यपाल कौन है? बनवारी लाल पुरोहित हैं। और रोटरी इंटरनेशनल के अध्यक्ष कौन है जिसके द्वारा ये सम्मान दिया जाता है? तो रोटरी इंटरनेशनल के अध्यक्ष हैं होलगर स्नैक। रोटरी इंटरनेशनल के द्वारा ये सम्मान दिया जाता है ना, तो उसके अध्यक्ष कौन है आपको बता देते हैं, नाम लिख देते हैं, होलगर स्नैक। ठीक है, चलते हैं हम अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन आप सभी के लिए, अगला हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में पोलैंड के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाता है C, Andrzej Duda. Andrzej Duda Poland के राष्ट्रपति बने हैं और इससे पहले भी ये पोलैंड के यही राष्ट्रपति थे। तो ये जो चुनाव हुआ पोलैंड में, इन चुनाव में इक्यावन पॉइंट टू वन परसेंट वोट हासिल किया इन्होंने और इसी के साथ इन्होंने चुनाव में जीत भी हासिल की। और जो इनके विपक्षी उम्मीदवार थे वो कौन थे? ट्राजाकोवास्की, ये थे रफाल ट्राजाकोवास्की, इन्हें अड़तालीस पॉइंट कुछ वोट मिले थे। यहाँ पर बात आ जाती है पोलैंड की, तो पोलैंड की राजधानी क्या है? वार्सा है। पोलैंड की राजधानी वार्सा है और यहाँ की मुद्रा क्या है? पोलिश ज़्लाटी है। पोलिश ज़्लाटी यहाँ पर लिख देते हैं, मुद्रा पोलिश जलाटी है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम आते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी के लिए क्वेश्चन है, हाल ही में अगले सप्ताह रस्किन बॉन्ड द्वारा लिखित किस पुस्तक का विमोचन होगा? ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाता है a song of India. Option A सही होता है अ सॉन्ग ऑफ इंडिया। इस पुस्तक का विमोचन अगले सप्ताह होगा जो लिखी गई है रस्किन बॉन्ड के द्वारा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रस्किन बॉन्ड के द्वारा लिखी किताब अ सॉन्ग ऑफ इंडिया ये विमोचित होगी। कब होगी? 20 जुलाई 2020 को इसका विमोचन किया जाएगा। ये इनकी नई बुक जो रिलीज हो रही लुकिंग फॉर द रेनबो 2017 में जो रिलीज हुई, till the clouds roll by ये 2017 में, और कमिंग राउंड द माउंटेन 2019 में। इसके बाद आने वाली उनकी यादगार सीरीज की चौथी पुस्तक है जो आ रही है अ सॉन्ग ऑफ इंडिया। और यहाँ पर देखिए रस्किन बॉन्ड ने अ सॉन्ग ऑफ इंडिया पुस्तक में 16 साल की उम्र में हुए अपने अनुभव साझा किए हैं, जिसमें उन्होंने वर्णन किया कि प्रसिद्ध लेखक बनने से पहले उन्होंने अपनी लेखन यात्रा शुरू करने के लिए किस प्रकार संघर्ष किया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है, क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर, हाल ही में क्वेश्चन है, हाल ही में भारत में 10 बिलियन अमेरिकी डॉलर का निवेश किसके द्वारा किया जाएगा? तो विकल्प यहाँ पर सही हो जाता है सी, गूगल के द्वारा। तो गूगल के सीईओ कौन है? सुंदर पिचाई। कौन है? सुंदर पिचाई। तो सुंदर पिचाई ने Google for India digitisation fund के लिए, अब लिख देते हैं गूगल फॉर इंडिया डिजिटाइजेशन, इसके लिए 10 बिलियन डॉलर की राशि देने की घोषणा की है। और आपको यहाँ पर बता देते हैं, बात आ जाती है गूगल की, तो गूगल के सीईओ हमने बता दिया, गूगल के सीईओ हैं सुंदर पिचाई। और गूगल का मुख्यालय कहाँ पर है? संयुक्त राज्य अमेरिका के कैलिफोर्निया में। हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, और यहाँ पर बस ये जानते रहिए जो गूगल निवेश करेगा वो किन किन क्षेत्रों पर ध्यान केंद्रित करेगा। तो गूगल निवेश के निम्नलिखित चार क्षेत्रों पर ध्यान केंद्रित करेगा। मेनली भारतीय भाषाओं तक किफ़ायती पहुंच हो, भारत के लिए विशेष नए उत्पादों और सेवाओं को तैयार करना, व्यवसाय को सशक्त बनाना, स्वास्थ्य, शिक्षा और कृषि में एआई, कृत्रिम बुद्धिमत्ता, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का लाभ उठाना। ये चार पॉइंट हैं निवेश जिस पर गूगल निवेश के लिए ध्यान केंद्रित करेगा। अगले क्वेश्चन पर हम चलेंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश की बाघ गणना 2018 ने गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया? देखिए, किस देश में बाघ की गणना की गई और 2018 वाली, तो किस देश की बाघ गणना 2018 ने गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया?
किस देश में ऐसी बाघ गणना हुई है जिसने गिनीज वर्ल्ड का रिकॉर्ड बनाया है? यही आपका क्वेश्चन है। तो विकल्प यहाँ पर आपका सही हो जाता है ए, अपना देश भारत। तो इसने वर्ल्ड रिकॉर्ड क्या बनाया है? Guinness world record. तो सबसे पहले ये जानिए कि ये ऑल इंडिया टाइगर एस्टिमेशन 2018 के चौथे संस्करण की ये रिपोर्ट है। तो इसमें कैमरे से दुनिया का सबसे बड़ा वन्य जीव सर्वेक्षण होने के लिए कैमरे से इसने पूरा सबसे बड़ा, दुनिया का सबसे बड़ा वन्य जीव सर्वेक्षण किया है कैमरे की सहायता से। यही कैमरे की सहायता से जो ये सर्वेक्षण किया गया सबसे बड़ा, यही गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है भारत ने। ठीक है, आपको यहाँ पर बता दें, राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण के द्वारा, राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण के द्वारा वर्ष 2006 से ही प्रत्येक चार सालों में अखिल भारतीय बाघ आकलन, जो मैंने बताया ऑल इंडिया टाइगर एस्टिमेशन किया जाता है। तो ऑल इंडिया टाइगर एस्टिमेशन 2018 का ये चौथा संस्करण है, जिसने कैमरे से दुनिया का सबसे बड़ा वन्य जीव सर्वेक्षण होने के लिए गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। उम्मीद है कि आपको क्लियर समझ में आ गया होगा प्रश्न और उत्तर दोनों। और यहाँ पर आपको बता दें जो डाटा है, इस कैमरे से एक लाख इक्कीस हजार तीन सौ सैंतीस वर्ग किलोमीटर पूरे क्षेत्र का सर्वेक्षण किया गया था। और आपको यहाँ पर बताते हैं छब्बीस हजार, छब्बीस हजार आठ सौ अड़तीस कैमरा ट्रैप के द्वारा वन्य जीवों की जो तस्वीरें ली गई थी, कुल तस्वीरें कितनी हैं? तीन करोड़ अड़तालीस लाख, तीन करोड़ अड़तालीस लाख अट्ठावन हजार छह सौ तेईस इतनी तस्वीरें ली गई थी। और इन तस्वीरों में छिहत्तर हजार कुछ बाघ थे और इक्यावन हजार तेंदुए की तस्वीरें ली गई थी। और आपको यहाँ पर बता दें कि दुनिया में बाघों की कुल आबादी का पचहत्तर प्रतिशत, ये इंपॉर्टेंट है, कुल आबादी का पचहत्तर प्रतिशत यानी कि दो हज़ार नौ सौ सड़सठ ये कितने हैं, भारत में ही अकेले हैं। ठीक, यहाँ पर बात आ जाती है भारत की, तो भारत से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जान लेते हैं जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जीएस का पोर्शन आपका इसमें से बहुत ज़्यादा तैयार हो जाएगा और इसमें से कुछ क्वेश्चन डायरेक्टली पूछे जाते हैं। तो चलिए डिटेल में देख लेते हैं भारत के बारे में। यहाँ पर जितनी चीज़ें हम आपको बताते चलें, आप लोग ध्यान से सुनते चलिए और साथ साथ में नोट करते चलिएगा। एक एक क्वेश्चन आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले ये जानिए भारत देश किस गोलार्ध में है? उत्तर आपका होगा उत्तरी गोलार्ध में। जितने भी पॉइंट आप लोग देख रहे हैं सभी एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, सब कुछ आप लोग लाइन से नोट करेंगे। अब यहाँ पर देखिए, भारत भौगोलिक दृष्टि से विश्व का सातवां सबसे बड़ा देश है। भौगोलिक दृष्टि, क्षेत्रफल की दृष्टि से सातवां सबसे बड़ा देश है। पहले नंबर पर रूस, दूसरा है कनाडा, तीसरा चीन, चौथा अमेरिका, पांचवा ब्राजील, छठा ऑस्ट्रेलिया और सातवां है भारत। लेकिन अगर जनसंख्या की दृष्टि से हम बात करें तो दूसरा सबसे बड़ा ये देश है।
अगर हम मैप में बात करते हैं कौन सा देश इससे सीमा बना रहा है, कौन सा देश स्थित है, तो पश्चिम में इधर की तरफ आप देखेंगे पाकिस्तान है, उत्तर पूर्व में चीन है, नेपाल और भूटान है, पूर्व में इधर बांग्लादेश है और म्यांमार इधर स्थित है। उत्तर में हिमालय पर्वत है, दक्षिण में हिंद महासागर और पूर्व में इधर बंगाल की खाड़ी है, पश्चिम में अरब सागर है। ध्यान दीजिएगा, जितने पॉइंट आपको बताए मैंने सभी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं इंडिया की राजधानी क्या है, नई दिल्ली। सबसे बड़ा नगर मुंबई है। राष्ट्रपति कौन है? प्रेजेंट टाइम में भारत के राष्ट्रपति हैं रामनाथ कोविंद, उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं। और लोकसभा अध्यक्ष कौन है? लोकसभा अध्यक्ष हैं ओम बिरला। भारत के मुख्य न्यायाधीश इस समय कौन है? शरद अरविंद बोबड़े। कुल राज्य कितने हैं? कुल राज्यों की संख्या है 28 और केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या है 8। उच्च सदन को यहाँ पर कहते हैं राज्यसभा है, निम्न सदन है लोकसभा। सबसे बड़ा राज्य कौन सा है भारत में? तो राजस्थान, जो कि क्षेत्रफल की दृष्टि से। सबसे लंबी नदी कौन सी है? गंगा। अब यहाँ पर हम बात करेंगे राष्ट्रीय प्रतीक के बारे में, जहाँ से क्वेश्चन खूब पूछा जाता है, ध्यान से आप लोग देखते जाइएगा। ध्वज क्या है? तिरंगा। राष्ट्रीय चिन्ह अशोक की लाट है। राष्ट्रगान जनगण मन है। लिखा किसके द्वारा गया है? रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा। और राष्ट्रगीत क्या है? वंदे मातरम है। लिखा किसके द्वारा गया है? बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय या बंकिम चंद्र चैटर्जी। दोनों में कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं करना है राष्ट्रगान और राष्ट्रगीत में। राष्ट्रीय पशु बाघ है, जिसका जंतु वैज्ञानिक नाम जूलॉजिकल नेम है पैंथेरा टाइग्रिस। जलीय जीव गंगा डॉल्फिन है, जिसका जंतु वैज्ञानिक नाम है प्लेटेनिस्टा गैंगेटिका। पक्षी मोर, इसका जंतु वैज्ञानिक नाम है पाओ क्रिस्टेटस। पुष्प की बात करते हैं तो पुष्प है कमल, नीलम्बियन न्यूसीफेरा। वृक्ष है बरगद, फाइकस यूरोस्टिग्मा। फल आम है, जिसका बोटेनिकल नेम है मैंगीफेरा इंडिका, मैंगीफेरा फेरा इंडिका।
खेल मैदानी हॉकी है। पांचांग शक संवत। इतने इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको याद करने हैं इंडिया से रिलेटेड। क्लियर है? इतने पॉइंट तो आपको इंडिया से रिलेटेड 100% तैयार होने चाहिए और उम्मीद है कि अब आप लोग गलती नहीं करेंगे। जितना कुछ भी आप लोगों ने देखा है सब एक एक करके रट डालेंगे। क्लियर है? क्वेश्चन है, हाल ही में किस विश्व कप चैंपियन फुटबॉलर का निधन हुआ? ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाता है हमारा बी, जैक चार्ल्टन का। ये इंग्लैंड की उन्नीस सौ छाछठ, उन्नीस सौ छाछठ विश्व कप विजेता टीम के सदस्य थे जैक चार्ल्टन, इनका हाल ही में निधन हो गया। ठीक है, और क्वेश्चन है, हाल ही में जियो प्लेटफॉर्म में 0.1% की हिस्सेदारी किसने ली? ऑप्शन यहाँ पर हमारा सही हो जाता है सी, क्वालकॉम वेंचर्स ने। क्वालकॉम वेंचर्स ने जियो प्लेटफॉर्म में 0.15% की हिस्सेदारी का अधिग्रहण किया है। ठीक है, Reliance Industries R I L, Reliance Industries Limited ने क्वालकॉम वेंचर्स को जियो प्लेटफॉर्म की 0.15% हिस्सेदारी बेचने की घोषणा की है। और ये क्वालकॉम ने ये अधिग्रहण कितने रुपए में किया? तो 730 करोड़ रुपए में ये अधिग्रहण क्वालकॉम के द्वारा किया गया है। ठीक है, और Jio platform limited Reliance Industries limited की एक सहायक कंपनी है, ये ध्यान दीजिएगा। जियो, जियो प्लेटफॉर्म लिमिटेड ये रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड की एक सहायक कंपनी है जो डिजिटल एप्लीकेशन रन करती है और प्रौद्योगिकी से संबंधित इकाइयों में जो निवेश होता है उसको ये कंट्रोल करती है। ये भारत के कानूनों के तहत पंजीकृत है, जिसका उद्देश्य पूरे भारत में अच्छी क्वालिटी और सस्ती डिजिटल सेवाएं प्रदान करना है। और क्वालकॉम वेंचर्स ये क्वालकॉम का एक वैश्विक फंड है जो 5G, artificial intelligence, internet of things, automotive, networking के साथ साथ उद्यम के विभिन्न क्षेत्रों में वायरलेस जो अग्रणी कंपनियां हैं इसमें ये निवेश करती हैं। और यहाँ पर अगर हम बात कर लेते हैं क्वालकॉम वेंचर्स की, तो इसके मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ कौन है? तो सीईओ है स्टीव मोलेनकॉफ। हम अगले क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किस पत्रकार का निधन हुआ? तो विकल्प यहाँ पर सही हो जाता है नागीदास संघवी। ये पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित पत्रकार हैं और ये कौन से पत्रकार हैं? गुजराती पत्रकार हैं। गुजराती पत्रकार के साथ साथ लेखक और राजनीतिक विश्लेषक भी हैं, जिनका भी हाल ही में निधन हुआ। और भारत सरकार, भारत सरकार के द्वारा उन्हें वर्ष 2019 में पद्मश्री से सम्मानित भी किया गया है। उन्हें महात्मा गांधी, गुजरात और अन्य विषयों पर लिखी उनकी पुस्तक के लिए जाना जाता है।
तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आज के हमारे करंट अफेयर के क्वेश्चन हो जाते हैं, कंप्लीट कर लेते हैं हम जल्दी से सुपरफास्ट रिवीजन। तो क्वेश्चन है, हाल ही में पॉल हैरिस फेलो सम्मान से किसे सम्मानित किया गया? तो विकल्प बी सही हो जाता है, के पलानी स्वामी को। नेक्स्ट है, हाल ही में पोलैंड के नए राष्ट्रपति कौन बने? तो पोलैंड के नए राष्ट्रपति बने option C Andrzej Duda. Question है, हाल ही में अगले सप्ताह रस्किन बॉन्ड के द्वारा लिखित किस पुस्तक का विमोचन हुआ होगा? ऑप्शन ए सही होता है अ सॉन्ग ऑफ इंडिया, और इनके बारे में डिटेल था। और अगले क्वेश्चन पर हम आएंगे। क्वेश्चन है, हाल ही में भारत में 10 बिलियन अमेरिकी डॉलर का निवेश किसके द्वारा किया जाएगा? तो विकल्प यहाँ पर सी सही होता है, गूगल के द्वारा। अगला हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश की बाघ गणना 2018 ने गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया? ऑप्शन ए सही होता है, भारत। नेक्स्ट है, हाल ही में किस विश्व कप चैंपियन फुटबॉलर का निधन हुआ? तो विकल्प यहाँ पर बी सही होता है, जैक चार्ल्टन। क्वेश्चन है, हाल ही में जियो प्लेटफॉर्मों में 0.15% की हिस्सेदारी किसने ली? ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाता है सी, क्वालकॉम वेंचर्स ने। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किस पत्रकार का निधन हुआ? तो ऑप्शन ए सही होता है, नागीदास संघवी का। फ्रेंड्स, यहाँ पर आज के करंट अफेयर के क्वेश्चन हो जाते हैं कंप्लीट, इनका सुपरफास्ट भी रिवीजन हो गया। चलते हैं कल के क्वेश्चन की तरफ, कल के क्वेश्चन का सुपरफास्ट रिवीजन कर लेते हैं। कल के क्वेश्चन स्टार्ट होते हैं। हाल ही में ब्रिटेन में सबसे ज़्यादा निवेश करने वाला दूसरा सबसे बड़ा देश कौन सा बना? तो विकल्प ए सही होता है, भारत है। पहले नंबर पर कौन है, आप लोगों को कमेंट करके बताना है। क्वेश्चन हाल ही में किस सरकार के द्वारा भारत की पहली ई लोक अदालत का आयोजन किया गया? ऑप्शन ए सही होता है, छत्तीसगढ़ सरकार के द्वारा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में अटल ऐप डेवलपमेंट मॉड्यूल किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो विकल्प यहाँ पर सही हो जाता है हमारा सी, नीति आयोग के द्वारा। क्वेश्चन है, हाल ही में C I I I T C sustainability पुरस्कार 2019 किसने जीता? तो विकल्प यहाँ पर हमारा सही हो जाता है ऑप्शन बी, एनटीपीसी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं। क्वेश्चन है, हाल ही में जाने माने किस कार्टूनिस्ट का निधन हुआ? तो वो ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाता है बी, अवाद बिन हसन जामी। क्वेश्चन है, हाल ही में स्टायरियन ग्रैंड प्रिक्स 2020 रेस किसने जीती? तो विकल्प यहाँ पर सही हो जाता है लुइस हैमिल्टन ने। हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में शॉर्ट डॉक्यूमेंट्री के लिए दादा साहेब फाल्के पुरस्कार 2020 से किसे नवाजा गया? तो ऑप्शन बी सही होता है केजंग डी थोंगडॉक। क्वेश्चन है, हाल ही में किस सरकार के द्वारा, ये क्वेश्चन हम लोगों ने कर लिया, रिपीट हो गया है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसके द्वारा एच एल पी एफ में स्वैच्छिक राष्ट्रीय समीक्षा 2020 रिपोर्ट सौंपी गई? तो विकल्प यहाँ पर ए सही होता है, नीति आयोग के द्वारा। हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में मलाला दिवस कब मनाया गया? मलाला दिवस मनाया गया ऑप्शन ए सही होता है 12 जुलाई को। क्वेश्चन है, हाल ही में एक बार फिर सिंगापुर के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाता है सी, ली सियन लुंग।
क्वेश्चन है, हाल ही में एशिया कप टूर्नामेंट को कब तक के लिए स्थगित कर दिया गया? तो विकल्प यहाँ पर सही हो जाता है ऑप्शन बी 2021 के लिए स्थगित कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम आएंगे। अगला क्वेश्चन आप सभी के लिए, हाल ही में किसके द्वारा बीमा कंपनियों को कोरोना कवच बीमा पॉलिसी लॉन्च करने की मंजूरी दे दी गई है? ऑप्शन यहाँ पर ए सही होता I R D A I के द्वारा। तो यहाँ पर कल के क्वेश्चन का सुपर फास्ट रिवीजन में हम, हम लोगों ने कर लिया और जितने क्वेश्चन हमने पूछे थे, जो भी क्वेश्चन हमने पूछे थे उसका आपको रिप्लाई भी मिल चुका होगा कल के सवाल के रूप में। और आप लोगों की शिकायत एक थी कि आप लोग की शिकायत थी कि हमने एक दिन पहले का करंट अफेयर का क्वेश्चन नहीं करवाया, तो वो भी हम यहाँ पर कवर कर लेते हैं। क्वेश्चन पूछा जा रहा है, हाल ही में भारत ने एलपीजी संयुक्त उद्यम के गठन के लिए किस देश के साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए? तो विकल्प यहाँ पर सही हो जाता है ये बांग्लादेश। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में ड्रग डिस्कवरी हैकाथन 2020 किसके द्वारा शुरू किया गया? तो यहाँ पर केंद्रीय मानव संसाधन मंत्री के साथ साथ में डॉक्टर हर्षवर्धन भी थे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में भारत सरकार ने एनएचएआई अध्यक्ष के कार्यकाल का विस्तार किया, तो वर्तमान अध्यक्ष कौन है? ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाता है बी सुखबीर सिंह संधू है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में क्वेश्चन है, हाल ही में एम वेंकैया नायडू ने future of higher education nine mega trends पुस्तक का विमोचन किया। इस पुस्तक के लेखक कौन है? तो ऑप्शन सी सही होता है वी पट्टाभी राम। क्वेश्चन है, हाल ही में आईओबी इंडियन ओवरसीज बैंक के एमडी और सीईओ पद से कौन रिटायर हुए? तो विकल्प यहाँ पर सही हो जाता है सी कर्णम शेखर। नेक्स्ट है, हाल ही में किस देश ने एपेक समिट 2021 को रद्द करने का ऐलान किया? तो ऑप्शन बी सही होता है न्यूजीलैंड। आपको यहाँ पर डिटेल में बताएगा अगला कब होगा, कहाँ पर होगा और प्रेजेंट वाला जो पोस्टपोन हुआ वो कब होगा और कहाँ पर होगा। क्वेश्चन है, हाल ही में पौधे लगाओ पर्यावरण बचाओ अभियान किसके द्वारा शुरू किया गया? तो ऑप्शन ए सही होता है दिल्ली सरकार के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आएंगे, हाल ही में सीबीएसई ने शिक्षकों और छात्रों के लिए मुफ्त प्रशिक्षण देने के लिए किसके साथ साझेदारी की? ऑप्शन यहाँ पर बी सही होगा फेसबुक के साथ। क्वेश्चन है, हाल ही में कोल इंडिया लिमिटेड ने बिजली के लिए सौर और थर्मल पावर के लिए किसके साथ समझौता किया? तो ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाता है सी एनएलसी के साथ। तो फ्रेंड्स यहाँ पर एक दिन पहले का भी करंट अफेयर कंप्लीट हुआ और साथ साथ में उसके भी एक दिन पहले, यानी कि दो दिन पहले का करंट अफेयर का सुपरफास्ट रिवीजन हुआ, आज के इस क्वेश्चन का भी सुपरफास्ट रिवीजन हुआ और करंट अफेयर भी हम लोगों ने देख लिया। तो यहाँ पर आज की क्लास हो जाती है कंप्लीट। चलते हैं आज के सवाल की तरफ। आज का सवाल आप सभी आज का सवाल आप सभी के लिए, हाल ही में किस देश की बाघ गणना 2018 ने Guinness book of world record बनाया? तो गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया किसने? भारत है, दक्षिण अफ्रीका, सोवियत रूस, कोई नहीं। विकल्प कौन सा सही होगा आप लोग कमेंट सेक्शन में डिटेल रिप्लाई करिएगा, जिससे कि मुझे पता चल सके आप लोगों ने क्लास अच्छे तरीके से अटेंड किया है। तो इसी के साथ ही क्लास को यहाँ पर कंप्लीट करते हैं। तो आप सभी स्टूडेंट वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करेंगे और इसी के साथ ही मिलते हैं फिर आपसे नेक्स्ट क्लास में। आप सभी को बता दें मॉर्निंग छः बजे करंट अफेयर की क्लास चलती है और दोपहर के तीन बजे इस समय हम लोग एनसीईआरटी कवर करेंगे। एनसीईआरटी छः से आठ तक की और ऊपर से वहाँ पर तीन हज़ार क्वेश्चन जीएस का पूरा टारगेट है। आप लोग ज़रूर उसे अटेंड कीजिएगा और जैसा आप लोगों का रिस्पॉन्ड आता है, अगर हमें रिस्पॉन्ड अच्छा मिलेगा तो हम यहाँ पर आपकी छः के बाद छः से आठ कंप्लीट कर रहे हैं, फिर नौ, दस, ग्यारह, बारह भी एनसीईआरटी कवर करेंगे। जीएस आप कभी छूट ही नहीं सकता, जीएस में आप कभी ऐसा क्वेश्चन कोई नहीं पाएंगे जो आपने कवर ना किया हो। तो हम लोग पूरा बहुत बड़ा टारगेट लेकर के चल रहे हैं, बस आप लोगों की हेल्प की ज़रूरत है, आप लोगों की सपोर्ट की ज़रूरत है और आप लोग एनर्जेटिक हो जाइए, एकदम से एक्टिव हो जाइए। बस ये मत सोचिए कि वैकेंसी नहीं आ रही, नहीं आ रही, नहीं आ रही, सफल वही होगा जो कंटिन्यू चलता रहेगा। तो इसी के साथ ही आज की क्लास को यहाँ पर करते हैं कंप्लीट। मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए good bye, take care, thank you so much, love you all, bye and take care, जय हिंद।